जैसे हमारे एक इनके गुरुजी आते थे तो वो उज्जैन से थे, तो वो लहसुन प्याज वो बोलते हैं नहीं घर में खाओ कोई दिक्कत नहीं है। मैंने गुरुजी ऐसा नहीं होता, आप तो लहसुन प्याज नहीं खाते और इनको सलाह दे रहे हो। तो गुरुजी वो guru थोड़ी हो सकता है जो खुद।
नहीं नहीं, महाबदमाश है
हाँ
ये, मैं तो निकल जाऊं ये मर जाए।
हाँ।
बताओ, पिता ऐसा कर सकता है? पिता कह रहा है मैं नोट कमा रहा हूं तू मर, ऐसा कैसे हो सकता है? guru पिता समान होता है, तो कैसे कर सकता है ऐसा? मैं अगर छुपाता, नहीं नहीं आप लोग करिए, कभी कभी प्याज लहसुन चला लिया करिए, क्या फर्क है, मेरा लिफाफा दे दिया करो, हैं जी guru दक्षिणा है, तो मैं गया, उसका मतलब मुझे पुनर्जन्म में विश्वास नहीं है। क्योंकि आज व्यक्ति ने पाया प्याज लहसुन, गृहस्थ ने, और रात को वो हो गया टाइम, हार्ट अटैक हुआ और शरीर त्याग दिया, उसको कौन बचाएगा? ये कहां लिखा है? गृहस्थ को भी आश्रम लिखा है, ब्रह्मचारी भी आश्रम है, वानप्रस्थ भी आश्रम है, और संन्यास भी आश्रम है। ये चारों आश्रम है जहां आपने भगवान की आज्ञाओं का आश्रय ले रखा है। आप कैसे कह सकते हैं ऐसा? अरे कुछ से कुछ ना से तो कुछ अच्छा है। हाँ जी, ज्यादा जहर नहीं, कभी कभी दो चार बूंद खा लिया कर, कैसे अच्छा है? अरे आप जब तक पूरी तरह से नहीं बोलोगे स्ट्रांगली, तो जो वो कर सकते हैं वो भी नहीं करेंगे। बोले गुरुजी ने कह रखा है कि कभी कभी चलता है। अच्छा जी, अगर चलता है तो आपको क्यों नहीं चलता है जी? हमारे guru महाराज Srila Prabhupada जी बड़ा स्पष्ट कहते थे, जिस चीज को guru ने त्याग दिया वो अपने शिष्यों को कैसे दे सकता है, कैसे सलाह दे सकता है कि कब करो, सब कुछ करो। मैं तो गजेंद्र जी को ही बोल रहा था, मैंने कहा कर रहे हो बिजनेस, वानप्रस्थ की तैयारी रखो। मेरे पास, मैं तो सबको बोलता हूं, सत्य बोलता हूं। कब तक कुर्सी से चिपके रहोगे? बच्चे को अपना दुश्मन बना लेते हो, बच्चे के अपने आइडिया है, आपका काम हो चुका है, आगे चलो, आगे बढ़ो। आध्यात्मिक उन्नति के लिए आए हो, भौतिक उन्नति नाम की कोई चीज नहीं है। तो।